Hey guys welcome back to the channel और आज के इस वीडियो पे हम लोग कैंपस का प्राइस एक्शन डिस्कस करने वाले हैं। बट वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप सभी को डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ, ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए है। मैं किसी भी तरीके से बाय, सेल या इन्वेस्टमेंट करने का एडवाइस नहीं दे रहा हूँ। अगर आपको इस स्टॉक पे कुछ भी प्राइस एक्शन दिख रहा है आपके हिसाब से, आपके थ्योरी के बेसिस के ऊपर या टेक्निकल के बेसिस के ऊपर, आप इस स्टॉक को प्लान कर सकते हो या कंसिडर कर सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो को एक लर्निंग पर्पज़ की तरह ही ट्रीट करिए। तो सबसे पहले इसका प्राइस एक्शन देखते हैं। अभी करेंटली प्राइस 315 चल रहा है और अभी मैंने इसको वीकली का चार्ट पे ओपन किया है। इसको अगर बड़े पिक्चर में भी समझोगे चीज़ों को कि किस तरीके से काम कर रहा है, देखिए इसमें आपको समझने वाला जैसा कुछ बात है नहीं। अगर आप यहाँ पे देखोगे प्राइस ने ऑल टाइम हाई लगाया था 620 के 627 के आसपास और ये 2022 की बात है। उसके बाद से सेलिंग कंटिन्यूसली हमें देखने को मिला। जो हम लोग का एक सपोर्ट था वो क्लियरली कहीं ना कहीं ब्रेक किया था इस एरिया के आसपास। अगर आप देखोगे क्लियरली हमें यहाँ पे ब्रेक होता हुआ नज़र आ रहा है। उसके बाद कंटिन्यूसली हमें यहाँ पे सेलिंग नज़र आया। ओके, अब सवाल उठता है कि हम लोग को कैसे पता चलेगा कि भाई यहाँ से ही एग्जैक्टली प्राइस एक्शन ने एक अच्छा मूव दिया है बोल के। तो अगर अभी इसका डेटा के हिसाब से देखोगे, जो भी इसका कैंडल का स्टोरी है, हमसे क्या कहने का कोशिश कर रहा है, वो समझने का भी कोशिश करते हैं। अभी देखिए ये जो स्टॉक का बॉटम है ना, कोई भी पकड़ नहीं सकता है, ठीक है, कोई भी नहीं पकड़ सकता है। अभी अगर आप देखोगे ये कितना नीचे जाएगा हम लोग के पास कोई भी आइडिया नहीं है। बट अगर आप देखोगे कि प्राइस ने यहाँ से एक अच्छा खासा, देखिए यहाँ पे जो ग्रीन कैंडल है, देखिए यहाँ पे कलर कंफ्यूजन होने का ज़रूरत नहीं है। वो एक्चुअली मैं ग्रीन कलर से पक गया था, इसी वजह से मैंने यहाँ पे ब्लू कलर सेट किया है। तो आप इसको एक ग्रीन कैंडल ही इसको ट्रीट कीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे प्राइस एक्शन समझने का कोशिश करते हैं। अगर आप यहाँ से देखोगे price action green candle formation हुआ है, उसके बाद यहाँ पे एक अच्छा बाइंग क्रिएट हुआ है। मतलब ये जो लेवल है कहीं ना कहीं आप देख सकते हो एक अच्छा सपोर्ट एरिया बन चुका है 220 के आसपास, ठीक है। अब अगर नेक्स्ट इसके प्राइस एक्शन की हम बात करें कि इसमें और क्या चीज़ें हो सकती है, इसके लिए हम लोग जो है वीकली पे स्विच कर लेते हैं एक बार। ओके, वीकली पे स्विच करने के बाद आप यहाँ पे ये प्राइस एक्शन थोड़ा सा समझने का कोशिश कीजिए। जो प्राइस आ रहा था 2022 से कंटिन्यूसली धीरे धीरे जो है प्राइस देखिए जो है यहाँ पे नीचे फॉर्मेशन किया, जो कि हम लोगों ने अभी डिस्कस किया था 220 के आसपास से। अब यहाँ से धीरे धीरे ऊपर जाने का कोशिश कर रहा है। अब यहाँ पे जो लोग ने सोचा होगा कि नहीं हम लोग ने यहाँ पे बाय किया होता तो अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा था। देखिए मैं अगेन बोल रहा हूँ कि हम लोग को नहीं पता कि कौन सा स्टॉक कितना डीप जाएगा, कितना बॉटम लगाएगा, राइट। हम लोग ये बोल सकते हैं कि प्राइस जहाँ तक बॉटम लगाता है वहाँ से अगर प्राइस एक्शन स्टार्ट होता है और ये वाले जो रेजिस्टेंस पॉइंट होते हैं अगर उसको ब्रेक करते हुए जाता है और नीचे कहीं पे भी अगर सपोर्ट ब्रेक नहीं करता है तो हम इसको ऐसे इस तरीके से प्राइस एक्शन हम लोग ले सकते हैं कि नहीं भाई अब इस स्टॉक में अच्छा खासा यहाँ पे बाइंग क्रिएट हो रहा है। और जहाँ तक अगर मैं इंडिकेटर की बात करूँ, देखिए वॉल्यूम इंडिकेटर वगैरह तो मैं देखता नहीं हूँ, बट स्टिल अगर आप इसको एज ए वॉल्यूम इंडिकेटर की तरह भी देखना चाहते हो तो आप यहाँ पे सिंपली देखिए आपको यहाँ पे वॉल्यूम का ऑप्शन दिख जाएगा। आपको यहाँ पे वॉल्यूम क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखिए आपको कुछ इस तरीके से आपको सामने दिख जाएगा कि यहाँ पे एक ग्रीन कलर का वॉल्यूम हमें देखने को मिल रहा है। कहीं ना कहीं इस कैंडल पे बाइंग होना स्टार्ट हो गया है, ठीक है। स्टिल मैं अभी भी इस स्टॉक पे कुछ भी ऐसा प्लान नहीं करूँगा कि हाँ प्राइस अभी यहाँ से ही ऊपर चला जाए, ठीक है। अभी समझते हैं कि इस पे हम लोग किस तरीके से और प्लान कर सकते हैं। देखो करेंटली जैसे कि मैंने कहा 315 के आसपास चल रहा है और अगर आप पैटर्न वगैरह ज़्यादातर ध्यान देते हो तो आप इसको इस तरीके से आप प्लान कर सकते हो। देखिए यहाँ पे एक इस तरीके से बॉटम बन रहा है, ठीक है, और यहाँ से प्राइस ऊपर जा रहा है। अगर हम इसको एज ए सपोर्ट रेजिस्टेंस की तरह थोड़ा सा इसको ट्रीट करें, जैसे कि अगर आप देखोगे प्राइस देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक ऊपर गया है, ठीक है, इसका जो नेक है वो ब्रेक किया है और इसका जो मूव है अगर हम इसको प्रेडिक्ट करें उस हिसाब से तो यहाँ से हम लोग को एक अच्छा जो है अगेन ऊपर के साइड अप मूव देखने को मिल सकता है। क्योंकि देखिए कुछ लोग ना कैसा प्लान करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि आपको मैं यहाँ पे ये चीज़ बताता हूँ कि मान लो कि ये जो लेवल है ना, कुछ लोग कैसे बनाते देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है, मतलब यहाँ से यहाँ तक जो भी हाइट बना है ना, यहाँ पे बस उन लोग क्या करते हैं ब्रेकआउट में यहाँ पे डाल देते हैं, तो वो उनके हिसाब से सही है, बट ये चीज़ मैं गलत मानता हूँ। ऐसे हम लोग को प्लान नहीं करना चाहिए क्योंकि हमको नहीं पता कि ये हाई उतना तक जाएगा या नहीं जाएगा, ठीक है। ये तो बस अपना अपना एजम्पशन की बात है कि भाई प्राइस यहाँ से ऐसा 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 प्राइस एक्शन बनाएगा, इतना ऊपर जाएगा, राइट। बट हम इसको ट्रेडिंग के लिए प्लान नहीं करने वाले हैं, इसको मैं इन्वेस्टमेंट के लिए इस स्टॉक को कंसिडर करूँगा। अगर इसका प्राइस एक्शन अच्छा लगा तो हम लोग इसको प्लान करेंगे, ठीक है। अगर आपको भी इसमें फंडामेंटल एनालिसिस करना है तो आप कर सकते हो, लाइक स्क्रीनर डॉट कॉम पे जाके आप इस स्टॉक की फाइनेंशियल स्टेटमेंट वगैरह सब कुछ देख सकते हो, कंपनी किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है, उस बिहाफ पे आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट वाले डिसीजन ले सकते हो। और जैसे कि मैंने कहा कि अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो आप सेबी रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र का भी हेल्प ले सकते हो, ठीक है। तो अब बात करते हैं कि मुझे इस पर क्या प्राइस एक्शन देखने को मिला। देखिए जैसे कि हम लोगों ने वॉल्यूम वगैरह हो गया, ठीक है, हम लोग पॉजिटिव चीज़ें यहाँ पे कंसिडर करेंगे कि क्या है एक्चुअली। देखिए अगर अभी हम इसकी बात करें, क्या मैं कह सकता हूँ कि इस वाले हाई जो है यानी कि सपोर्ट रेजिस्टेंस की अगर हम बात करें क्या ब्रेक किया है। देखिए अगर आपको अभी भी समझ नहीं आया तो मैं आपको और एक एग्जांपल दिखाता हूँ।
देखिए अगर मैं यहाँ से लेके यहाँ तक बात करूँ, क्या आपको नहीं लगता कि प्राइस ने देखिए हुआ क्या है, प्राइस यहाँ पे हिट किया, डाउन आया, अगेन यहाँ पे साइडवेज किया, ऊपर के साइड ब्रेकआउट हमें देखने को मिला। तो क्या मैं ऐसा नहीं बोल सकता हूँ कि ये जो एक इम्पॉर्टेंट लेवल है सपोर्ट रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है? अब जब इन फ्यूचर अभी प्राइस वापस से इस लेवल पे आएगा, क्या आपको नहीं लगता कि यहाँ से इस तरीके से मूव आना चाहिए? क्योंकि देखिए ये जो इम्पोर्टेंट लेवल है 280 से लेके 300 के लेवल के आसपास अगर हम बात करें, क्योंकि आप देखो ना कि यहाँ से देखिए प्राइस ने हिट किया, यही लेवल पे सब नाटक हो रहा है, आप देख सकते हो, यहाँ पे ही, यहाँ पे ही और यहाँ पे ही, ठीक है। तो अगेन मैं वही चीज़ बोल रहा हूँ कि क्या आपको नहीं लगता कि प्राइस अभी जब यहाँ से पहली बार आएगा इस लेवल को कहीं ना कहीं हिट करेगा, तो कि यहाँ से एक अच्छा मोमेंटम ऊपर के साइड हम लोग को देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो अगर मान लो कि प्राइस यहाँ पे आता है तो हम लोग कुछ ना कुछ इस स्टॉक पे प्लान करेंगे, जो कि मैं अपने मेंबर्स के साथ भी हर बार शेयर करता हूँ कि भाई इस स्टॉक को रडार पे रखना चाहिए, बहुत अच्छा प्राइस एक्शन हमें देखने को मिल रहा है। इससे याद आया कि अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया, ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, बिल्कुल फ्रीली आप ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पे मैं स्टॉक के रिगार्डिंग जो भी न्यूज़ आती है, जो भी मर्जर होता है या फिर जो भी उस स्टॉक के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट होता है, हर चीज़ को मैं वहाँ पे अपडेट करने का कोशिश करता हूँ, आपको भी वहाँ पे नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और कुछ कुछ stocks भी हम लोग वहाँ पे डिस्कस करते हैं, बट अगेन एक एजुकेशन पर्पस के लिए ही हम लोग वहाँ पे डिस्कस करते हैं, ठीक है। और उसमें कोई भी इंटेंशन नहीं है बाय सेल करवाने का, ओके। तो अब हम बात करते हैं कि यहाँ पे जैसे वीकली के टाइम फ्रेम पे आ चुके हैं, अभी हम काम करते हैं डेली पे चलते हैं, डेली पे देखने का कोशिश करते हैं अगर इस पे कुछ अच्छा प्राइस एक्शन बना है या नहीं बना है। अगर आप थोड़ा सा डेली में प्राइस एक्शन देखने का कोशिश करो, आपको देखिए यहाँ पे एक चीज़ नज़र आएगा, ये जो एक लेवल है इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। क्यों? देखिए बहुत ही सिंपल है, प्राइस देखिए यहाँ पे बार बार इसने सपोर्ट लिया है, अगेन सपोर्ट लिया है और एक अच्छा खासा मोमेंटम हमें ऊपर के साइड देखने को मिला है। तो मुझे लगता है आने वाले दिनों पे हो सकता है इस स्टॉक में हो सकता है प्राइस डाउन आ जाए। और बिल्कुल हम लोग ये जो जैसे मैंने कहा ना कि 270 से लेकर 290 का एक इंपॉर्टेंट लेवल होने वाला है, अगर ये स्टॉक को यहाँ पे ये ब्रेक करता है ना तो फिर इसमें कोई सेंस नहीं बनता कुछ भी प्लान करने का। बट अगेन जैसे कि मैंने कहा कि अगर इस स्टॉक में यहाँ पे कुछ कैंडल स्टिक बना या पैटर्न बना या फिर कुछ भी ऐसा प्राइस एक्शन बना तो हम लोग इस स्टॉक को यहीं पे कहीं पे प्लान कर सकते हैं। अगर ये स्टॉक इसको ब्रेक करता है ना तो अगेन मैंने जैसे बोला कोई सेंस बनता नहीं है इस पर प्लान करने का। फिर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है, आपको इस पर मार्क कर लेना चाहिए कि इसमें इस लेवल के आसपास किस तरीके से प्राइस एक्शन बन रहा है, क्या यहाँ पे हम लोग को सपोर्ट मिल सकता है या ये स्टॉक को इस तरीके से ब्रेक कर सकता है। देखिए मेरा एजम्पशन तो ये कहता है कि मुझे यहाँ से एक अच्छा खासा ऊपर के साइड हम लोग को देखना मिल सकता है, क्योंकि देखिए अगर यहाँ पे ये ब्रेक करता है ना तो मैं इसमें स्टॉप लॉस ले लूँगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर ये यहाँ से चलता है तो उसको अगर हम लोग देखेंगे ओवरऑल इस स्टॉक पे इतना अच्छा पोटेंशियल है कि अगर आपको मैं मंथली पे पिक्चर दिखाऊं, देखिए पिक्चर बहुत ही क्लियर है, जो कि यहाँ पे कुछ भी अच्छा खासा है नहीं। अगर ये स्टॉक एक बार सस्टेन कर लेता है तो बहुत अच्छा आपको, अभी 315 के आसपास है तो हो सकता है बहुत अच्छा आपको ये 400 के पार भी देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो आप इसको, इस स्टॉक को कंसिडर कर सकते हो और इस तरीके का वीडियोस को देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, शेयर भी कर सकते हो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, ताकि इस तरीके का लर्निंग कंटेंट आपको हमेशा मिलते रहे। मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो पे, तब तक के लिए बाय।